हमने ये समझ लिया कि atomic mass यूनिट क्या होता है। अब ध्यान से देखिए, अब इसी के बेसिस पे हम जब ये देखते हैं कि यार हमारे पास पीरियोडिक टेबल के अंदर, पीरियोडिक टेबल के अंदर हमेशा सारे के सारे एलिमेंट से रिलेटेड कुछ ना कुछ मास नंबर जो है वो लिखा रहता है। ठीक है, क्या लिखा रहता है? मास नंबर। आपने पढ़ा होगा कि भाई हमारे पास जो भी एलिमेंट होता है उससे रिलेटेड दो इंफॉर्मेशन पीरियोडिक टेबल में होती है। एक होता है एटॉमिक नंबर, दूसरा होता है बच्चों हमारे पास क्या? मास नंबर, राइट। दूसरा क्या होता है हमारे पास? मास नंबर। तो जैसे कि अगर हम यहां पर बात करें फॉर से आयरन, आयरन के लिए हम बोलेंगे कि यार ये हमारे पास क्या एटॉमिक नंबर है और ये बच्चों हमारे पास क्या है? मास नंबर है। तो ये जो मास नंबर है ये क्या रिप्रेजेंट करता है अपने पास? यही मास नंबर जो है बच्चों ये हमारे पास रिप्रेजेंट करता है कि atomic mass यूनिट के अंदर आपका ये जो एटम है उसका मास कितना होगा। और यहां पर ध्यान से देखो, यहां पर कोई भी यूनिट नहीं है, यहां पर कोई भी यूनिट नहीं है, तो बिना यूनिट के ये वाला जो नंबर होता है जो कि हमारे पास पीरियोडिक टेबल में लिखा रहता है हर एलिमेंट से रिलेटेड, इसी को बच्चों क्या बोला जाता है? इसी को बोला जाता है Relative Atomic Mass, है ना। ध्यान से देखो, Relative Atomic Mass और जो हमारे पास atomic mass यूनिट है ये सब इंटर रिलेटेड है। कैसे इंटर रिलेटेड है यार? ये सारी की सारी चीजें हमारे पास यूज करी जा रही हैं to define the mass of any element. So अगर हमने बोला कि भाई हमारे पास आयरन जो है उसका रिलेटेड मास नंबर है 55.8 या अप्रोक्सीमेटली इसको क्या लेके चल लेते हैं, 56 लेके चल लेते हैं। तो ये जो 56 है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Relative atomic mass यूनिट। और इसका क्या मतलब है? Relative atomic mass यूनिट होता है, Relative Atomic Mass जो है वो क्या होता है? Mass of one atom of an element divided by one twelfth the mass of an atom of C twelve. तो one twelfth the mass of an atom of C twelve, ये तो हमारे पास कितना होता है? ये तो होता है हमारे पास वन atomic mass यूनिट, ठीक है। और सपोज हम किसी भी एटम का जो मास है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये भी हम किस में रिप्रेजेंट करेंगे? AMU के अंदर रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। तो ये देखो हमारे पास क्या हो गया, ऊपर और नीचे कैंसिल आउट हो जाएगा, इजंट it? ये हमारे पास ऊपर नीचे क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये जो नंबर निकल के आएगा Relative Atomic Mass, ये एक यूनिटलेस क्वांटिटी निकल के आ जाएगी। जैसे आयरन का अगर हम लेके चलें, आयरन का अप्रोक्सीमेटली हमारे पास कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा 56, ठीक है। 56 का क्या मतलब हुआ? 56 का ये मतलब हुआ कि अगर हम आयरन का atomic mass निकालना चाहें, ठीक है, atomic mass निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा 56, 56 इंटू 1 AMU, है ना। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, मास ऑफ वन एटम कितना हो जाएगा, relative atomic mass multiplied by AMU, है ना। Mass of one atom is equals to R A M multiplied by 1 AMU। इसका मतलब अगर इसका मास नंबर जो है या Relative Atomic Mass 56 दिया हुआ है तो ये इसका atomic mass हमारे पास कितना हो जाएगा, 56 atomic mass unit. ये हो गया किस तरीके से हम atomic mass unit जो है उसको यूज करते हैं और जो एलिमेंट्स हैं उनके रिलेटिव एटॉमिक मासेस लिख देते हैं, ताकि जब भी आप Relative Atomic Mass को मल्टीप्लाई कर दो AMU से तो वो आपका क्या दे दे, वो आपका एक एटम का मास जो है उसको दे देगा, है ना। अब आप किसी का भी उठा लो यहां पर, चाहे आपको याद हो अगर, जैसे सोडियम का 23 हो जाता है तो 23 AMU ये एक सोडियम एटम का जो है अपने पास मास हो गया। या हीलियम की बात करें, हीलियम का जो मास नंबर होता है 4 होता है, तो 4 AMU ये हमारे पास क्या हो गया, एक हीलियम एटम का मास हो गया जी। ये अपना फंडा हो गया किस तरीके से बच्चों हम atomic mass unit को यूज करते हैं along with relative atomic masses, ताकि हम किसी भी एलिमेंट का क्या बता सकें, मास जो है वो बता सकें, है ना। तो atomic mass is mass of one atom in AMU, ठीक है, is equals to relative atomic mass into 1 AMU।
Keep imbibing. We believe in you.